महामारी से परेशान दुनिया के लिए बदलता पर्यावरण अगली चुनौती हो सकती है। इस चुनौती से बचने के लिए दुनिया भर में मंथन भी चल रहा है। कुछ ही दिनों में ग्लासगो में दुनिया के नेता COP26 बैठक के लिए जुटेंगे। चर्चा होगी कैसे धरती के को बढ़ते तापमान और प्रदूषण से बचाएँ। पर क्या आपने कभी सोचा है कि आसमान में हर दिन उड़ते हजारों हवाई जहाजों की वजह से वायु प्रदूषण बढ़ रहा है? लेकिन क्या इस प्रदूषण को रोका या कम किया जा सकता है? क्या है इसका समाधान? आज कवर स्टोरी में इसी के बाद। दुनिया भर में ऑपरेट होने वाली तमाम एयरलाइंस ने देशों को एक दूसरे से जोड़ दिया और दुनिया को करीब ला दिया। लेकिन दुनिया को विकास के राह पर ले जाने वाले इन विमान सेवाओं की वजह से हमें भारी कीमत भी चुकानी पड़ी है। एरोप्लेन्स की वजह से हमारे पर्यावरण पर बुरा असर पड़ रहा है। इससे नॉइज पोल्यूशन के साथ-साथ भारी मात्रा में वायु प्रदूषण भी हो रहा है। कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन बढ़ रहा है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है और इसके अलावा प्लेन्स नाइट्रोजन ऑक्साइड भी छोड़ते हैं, जो Air Pollution की बड़ी वजह है। और आने वाले दिनों में एविएशन इंडस्ट्री और बढ़ेगी, तो ऐसे में एयर ट्रैवल को कैसे इको फ्रेंडली बनाया जाए, ये बड़ा चैलेंज होगा। आइए आपको बताते हैं कि प्लेन्स की वजह से प्रदूषण कैसे फैलता है। एक बोइंग फोर, सेवन फोर सेवन विमान हर सेकंड करीब चार लीटर ईंधन इस्तेमाल करता है। हर एक किलोमीटर के लिए करीब बारह लीटर ईंधन चाहिए होता है। लेकिन कई विशेषज्ञ कहते हैं कि इसके बावजूद एक जंबो जेट एक कार की तुलना में ज्यादा इको फ्रेंडली होता है, क्योंकि वो एक साथ कई यात्रियों को ले जाता है। पूरी दुनिया में उत्सर्जित होने वाली कार्बन डाइऑक्साइड में से दो फीसदी विमान उत्सर्जित करते हैं, लेकिन पूरी एविएशन इंडस्ट्री को अगर इसमें शामिल कर लिया जाए तो इसमें विमानों के अलावा विमान तक यात्रियों को ले जाने वाली कैब्स और बस भी हैं, तो फिर ये इंडस्ट्री बारह फीसदी कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित करती है। हालाँकि प्रदूषण के लिए बाकी इंडस्ट्रीज की तुलना में अब भी एविएशन उतना जिम्मेदार नहीं है, लेकिन चिंता की बात यह है कि विमान उद्योग साल दर साल लगातार बढ़ रहा है। दुनिया भर में फ्लाइट्स की संख्या हर साल औसतन पांच फीसदी बढ़ रही है। स्वीडन की लीनियस यूनिवर्सिटी के शोध के मुताबिक एविएशन इंडस्ट्री के 50 फीसदी कार्बन उत्सर्जन के लिए सिर्फ एक फीसदी यात्री जिम्मेदार हैं, जो फ्रीक्वेंट फ्लायर्स हैं। रिसर्च को लीड करने वाले शोधकर्ता स्टीफन गॉसलिंग का कहना है कि एविएशन इंडस्ट्री को इको फ्रेंडली बनाना है तो हमें टॉप से शुरू करना होगा। फ्रीक्वेंट फ्लायर्स को अपनी आदतें बदलनी होंगी। अब एयरलाइन इंडस्ट्री ने संकल्प लिया है कि 2050 तक वो शून्य कार्बन उत्सर्जन के अपने लक्ष्य को हासिल करने की कोशिश करेंगी। लेकिन विमानन उद्योग को प्रदूषण रहित बनाने के लिए कई कंपनियाँ और सरकारों के बीच लगातार सहयोग की जरूरत होगी, जो कि बेहद मुश्किल है। देखिए ये रिपोर्ट।
कोरोना महामारी ने कुछ समय के लिए आसमान में प्रदूषण कम कर दिया था, लेकिन हवाई सेवा फिर से शुरू होने से जलवायु परिवर्तन से निपटने का दबाव बढ़ गया है।
Will play havoc.
Boston में हाल ही में हुई एक सभा में एविएशन इंडस्ट्री के लीडर्स ने 2050 तक कार्बन उत्सर्जन को शून्य पर लगाने का संकल्प लिया था।
I think it's a really important
मुझे लगता है कि ये एयरलाइन उद्योग की ओर से किया गया एक अहम वादा है। पारंपरिक रूप से हमारी अर्थव्यवस्था में इस उद्योग में कार्बन उत्सर्जन कम करने को सबसे मुश्किल हिस्सों में से एक माना जाता है।
meeting.
हवा में बने रहने के लिए विमान जेट ईंधन का इस्तेमाल करते हैं, जिससे बहुत कार्बन उत्सर्जन होता है। वास्तव में तात्कालिक चुनौती रॉल्स रॉयस जैसे इंजन निर्माताओं के लिए है, जो अपने इंजन को इस तरह बनाने की कोशिश कर रहे हैं जिससे प्रदूषण कम हो सके।
We can still see
हम अब भी ये उम्मीद करते हैं कि कोई ना कोई रास्ता ज़रूर होगा। हम अभी भी पारंपरिक टर्बो मशीनरी की दक्षता में सुधार करने की कोशिश कर रहे हैं।
engine.
2030 तक तीन अरब गैलन टिकाऊ ईंधन का उत्पादन करने का लक्ष्य रखते हुए बाइडेन प्रशासन ने स्वच्छ ईंधन के लिए अपना समर्थन व्यक्त किया था। फिर भी डच विमान सेवा केएलएम के प्रमुख ने कहा कि ये महत्वपूर्ण है कि हर कोई इसमें भागीदारी बने।
No one.
कोई भी इतना बड़ा नहीं कि वो अकेले बदलाव ला सके और मुझे लगता है कि हमें साथ काम करना चाहिए। ये सुनिश्चित करने की ज़रूरत है कि हमें निवेश मिले, हमें जैविक ईंधन या टिकाऊ विमानन ईंधन को बढ़ाने के लिए उसमें निवेश करने के लिए सरकारों से समर्थन हासिल हो।
हमें एविएशन इंडस्ट्री के लिए बिल्कुल नई सोच लानी होगी। एयरबस का कहना है कि उसके पास 2035 तक हाइड्रोजन से चलने वाले विमान तैयार हो जाएँगे। सीईओ गोम फुरी ने इस बात पर ज़ोर दिया कि वो इसे अकेले नहीं कर सकते।
When we look at hydrogen.
जब हम हाइड्रोजन को एक तकनीक के रूप में देखते हैं तो हमें स्वयं विमान बनाने की जरूरत है, लेकिन हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि हाइड्रोजन को सही मात्रा में, सही समय पर और सही कीमत पर पाने के लिए एक बुनियादी ढांचा और इकोसिस्टम हो।
करीब सवा सौ साल पहले राइट ब्रदर्स की पहली उड़ान से लेकर अब तक विमानन का इतिहास इनोवेशन भरा रहा है और आज भी ये इससे जुदा नहीं है। अगर ये उद्योग प्रदूषण रहित आसमान के अपने वादे को पूरा करना चाहते हैं तो इसके लिए नए डिज़ाइन और एक दूसरे के पूरे सहयोग की ज़रूरत पड़ेगी।
Michelle Fleury, BBC News, Boston.
तो जैसा हमने इस रिपोर्ट में देखा, एयरबस की योजना है कि साल 2035 तक हाइड्रोजन से चलने वाले विमान बनाएँ, लेकिन कई विशेषज्ञों का कहना है कि इसमें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। प्रदूषण कम करने के लिए बेहतर विमान बनाने होंगे। हालाँकि 80 के दशक के विमानों से तुलना करें तो अभी के एयरक्राफ्ट 80 फीसदी बेहतर हो गए हैं, लेकिन विमानों के बेहतर होने के बावजूद प्रदूषण बढ़ता जा रहा है। एक और तरीका है पोल्यूशन कम करने का, और वो है टिकाऊ ईंधनों का रुख करना। और हमने क्लाइमेट जर्नलिस्ट जॉकलिन टिम्परले से पूछा कि क्या एविएशन इंडस्ट्री साल 2050 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन के अपने लक्ष्य को हासिल कर सकती है।
The global aviation industry This goal of net zero emissions by 2050 um, by its lobby group IATA.
global aviation industry ने अपनी लॉबी ग्रुप आईएटीए के जरिए साल 2050 तक शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है।
And basically this means that overall emissions uh, will be zero, but some could be using offsets, so it might not all be in sector.
वैसे तो इसका मतलब इंडस्ट्री के हर विभाग पर लागू होता है, लेकिन शायद कुछ सेक्टर अपनी सहूलियत के हिसाब से इसे लागू ना करें।
And this is a really big deal that they've committed to this because it's just really necessary.
ये बहुत महत्वाकांक्षी लेकिन जरूरी लक्ष्य है।
Um, the world needs to move as a whole to net zero emissions by 2050 to keep uh, global warming below 1.5 degrees Celsius, which is basically the cap to stop dangerous climate change.
ग्लोबल वार्मिंग को डेढ़ डिग्री सेल्सियस से कम रखने के लिए विमानन उद्योग ही नहीं, पूरी दुनिया को साल 2050 तक शून्य उत्सर्जन पर पहुंचना होगा।
And aviation um, should definitely part of this.
तभी क्लाइमेट चेंज के घातक असर से बचा जा सकता है और विमानन उद्योग की इसमें बेहद अहम भूमिका है।
Um, it's worth remembering that flying is most super polluting and an absolute luxury done by really only a small number of people globally.
हमें ये समझना होगा कि विमानन उद्योग प्रदूषण की बहुत बड़ी वजह है जिसे पूरी दुनिया को झेलना पड़ता है।
Um, unlike food or clothing or housing, um, the aviation industry doesn't provide the kind of service that's completely essential to people's lives.
ये प्रदूषण बहुत चुनिंदा लोगों की वजह से इतने बड़े पैमाने पर होता है।
Um, so when you look at the plan, IATA says two-thirds of the emissions cuts will come from sustainable aviation fuels.
हाउसिंग, फूड या कपड़ा उद्योग की वजह से भी प्रदूषण होता है, लेकिन उसका इस्तेमाल जनसंख्या का एक बहुत बड़ा वर्ग करता है।
And these are synthetic fuels uh, to replace fossil fuels, uh, made from things like waste, biofuels, or um, green electricity even.
योजना के मुताबिक टिकाऊ ईंधन के इस्तेमाल से दो तिहाई उत्सर्जन कम किया जा सकता है। ये सिंथेटिक फ्यूल होगा जो कचरे, बायोफ्यूल और ग्रीन इलेक्ट्रिसिटी से बनाया जाएगा और जीवाश्म ईंधन की जगह लेगा।
The problem is that at the moment the industry uses hardly any of these, um, so it's hard to see how it's going to be able to ramp it up this fast. Its target for 2030 is uh, 5% um, of fuel should be uh, sustainable aviation fuels.
समस्या ये है कि एविएशन इंडस्ट्री अभी इस तरह की ईंधन का जरा भी इस्तेमाल नहीं करती है। तो ये देखना होगा कि इतनी जल्दी विमानन उद्योग कैसे अपने आप को इस नए ईंधन के प्रयोग के लिए तैयार करेगा।
But actually this is the same target as it previously had for 2020, and it completely missed this target. So um, to meet this 2030 target, it's going to need to increase its current use of uh, sustainable aviation fuels by about 200 times.
विमानन उद्योग का लक्ष्य है कि साल 2030 तक इसमें इस्तेमाल होने वाला पाँच फीसदी ईंधन टिकाऊ ईंधन हो, लेकिन यही लक्ष्य उसने 2020 के लिए भी रखा था जो पूरा नहीं हो सका।
So it's really got a lot of work to do if it's going to actually achieve these targets.